Hello friends, welcome to another great episode of 7 PM। तो फ्रेंड्स, कैसे आप सब आप लोग? ओके फ्रेंड्स, तो आ, शाम के बज चुके हैं सात और एज यूजुअल फ्रेंड्स अभी ये हमारा टाइम हो चुका है शाम को। ओके, तो आज का review है फ्रेंड्स Port Wine. जी हाँ friends, Nashik port wine 100। Okay friends, ये स्पेशल एपिसोड है फ्रेंड्स ये मेरे लिए, क्योंकि Red Wine ड्रिंक करना फ्रेंड्स मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और ये हेल्थ के लिए भी फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छा होता है। और इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वो स्पेशली जो लीवर के लिए फ्रेंड्स ये बहुत अच्छे होते हैं। और जो लोग डेली जो ड्रिंक करते हैं उनका जो मेटाबॉलिज्म है उनको बहुत ये इम्प्रूव करता है, जो और जो एंजाइम्स लेवल है वो भी करेक्ट रखता है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का review. तो ये है friends Nashik port wine 100। Okay friends, तो इसकी अगर जो बॉटल की बात की जाए तो ये बॉटल है फ्रेंड्स, ये प्लास्टिक बॉटल है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये आपको वहाँ से लग रहा होगा कि ये एक ग्लास बॉटल है, तो फ्रेंड्स ये ग्लास बॉटल नहीं है, ये एक प्लास्टिक बॉटल है और इसी शेप में आ रही है पहले से। तो चलिए सबसे पहले इसका जो स्पेसिफिकेशन है फ्रेंड्स वो अपने देख लेते हैं। तो सबसे पहला चीज़ क्या आता है फ्रेंड्स, प्राइस। जी हाँ फ्रेंड्स, प्राइस। तो ये Maharashtra में और ये मुंबई में अवेलेबल है 154 में। ये इसका हाफ वर्जन है, इसका जो फुल है वो 250 में मुंबई में ये अवेलेबल है। और जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये फुल आपको मिल जाएगा 250 में और ये जो हाफ है ये आपको मिल जाएगा 154 में मुंबई Maharashtra में। और अगर जो नॉर्थ की अगर जो बात की जाए तो मेरे ख्याल से ये सेम ही प्राइस में आपको वहाँ पे अवेलेबल रहेगा, क्योंकि नासिक से जब ये एक्सपोर्ट होता है तो Maharashtra जो गवर्नमेंट है इस पर ड्यूटी लेती है, तो उसकी वजह से ये नॉर्थ में भी, भी मेरे ख्याल से आपको ये सेम प्राइस में ही पड़ने वाला है 150 300 में। पर यहाँ पे इसका उल्टा है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा 150 में हाफ और 250 में फुल। जी हाँ फ्रेंड्स, और इसके अगर जो कंटेंट्स की बात की जाए तो फ्रेंड्स इसमें कंटेंट्स है वाटर फ्रॉम ग्रेप जूस, मतलब grape juice water, ethyl alcohol मतलब इथेनॉल, ओके, और कंटेंट्स परमिटेड प्रिजर्वेटिव्स। तो जी हाँ फ्रेंड्स, इसमें का प्रिजर्वेटिव्स है और इसमें है फ्रेंड्स ईस्ट, ओके। और अगर इसकी अगर जो अल्कोहल स्ट्रेंथ की अगर फ्रेंड्स अगर जो बात की जाए तो ये है thirteen percent volume by volume. जी हाँ फ्रेंड, 13%। जनरली वाइन्स में 7 या 8% होता है, ज़्यादा ज़्यादा इलेवन ट्वेल्व परसेंट होता है। इसमें फ्रेंड्स 13% स्ट्रेंथ है इसका वॉल्यूम बाय वॉल्यूम अल्कोहल का, ओके। और ये मैन्युफैक्चर्ड है नासिक में, नासिक Maharashtra में, और only for sale in Maharashtra state only as usual. Okay friends, तो ये था इसका स्टिकर का डिटेल। पीछे कुछ है नहीं, एक ही स्टिकर है, सिंपल बॉटल है, सिंपल प्राइस है, सिंपल रेसिपी है। आ, इसको कम से कम मैं 5-6 सालों से इसको मैं ड्रिंक करता आ रहा हूँ ऑन द रेगुलर बेसिस। और भी कई Red Wine है मेरे कलेक्शन में 12 या 14 के आसपास, पर ये सबसे मेरी फेवरेट है क्योंकि सबसे पहली बात तो <laughs> प्राइस और इसका जो टेस्ट है फ्रेंड, ये थोड़ा सा ये स्वीटर साइड पे आता है, तो ये इतना क्या बोलते हैं गले पे ये इतना जो ये नहीं है, हार्ड नहीं है या हार्श नहीं है। नहीं तो एक दो वाइन है फ्रेंड्स मेरे पास के जो आप पीते ही आपका गला सोर थ्रोट में कन्वर्ट हो जाएगा फ्रेंड्स, पर ये वाइन में ऐसा नहीं होता, ये थोड़ा सा स्वीटर साइड पे आता है। तो चलिए फ्रेंड्स इसको अपने थोड़ा सा पोर कर लेते हैं। इसकी नेट क्वांटिटी है 375, मतलब ये है आधा। ओके फ्रेंड्स, इसको थोड़ा सा अपने पोर कर लेते हैं। इस पर और डिटेल्स लिखी है, sweet wine contains sulphites product of India. Okay, तो चलिए सबसे पहले फ्रेंड्स इसको अपने थोड़ा पोर कर लेते हैं, थोड़ा सा ही पोर करेंगे फ्रेंड्स क्योंकि ये सिर्फ ये रिव्यू के लिए, इसके बाद में मैं इस पर टूट पड़ने वाला हूँ, तो सिर्फ अभी ये रिव्यू के लिए अपने इसको 60 एम एल जितना। नोजिंग की फ्रेंड्स ये बात की जाए तो नोजिंग से पहले सबसे पहले हम लोग उसका देखेंगे कलर। तो कलर फ्रेंड्स इसका है रेडिश ब्राउन, डार्कर साइड पे आ रहा है, बहुत ही डार्क है ये। आ, ये almost like old monk, old monk को आपने देखा होगा आ, नीट को, तो ये ओल्ड मंक के नियर नियर इक्वल ये, पर ये ओल्ड मंक से और भी थोड़ा डार्कर साइड पे आता है, रेडिश ब्राउन जिसे आप लोग कह सकते हैं। नोजिंग की बात की जाए फ्रेंड्स, फ्रूटी स्मेल है, एज यूजुअल जो ग्रेप का जो स्मेल है वो सबसे ज़्यादा आ रहा है, और आखिर में एक खट्टा एक जो स्मेल आ रहा है वो ऑब्वियसली ये इसमें पड़ा जो यीस्ट है, ये यीस्ट का इसमें स्मेल आ रहा है, क्योंकि 100% यीस्ट को रिमूव करना वाइन में से वो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है फ्रेंड्स। तो थोड़ा बहुत यीस्ट तो हर वाइन में रह ही जाता है, फिर वो चाहे रेड हो या वाइट हो। आजकल फ्रेंड्स ये रोज़ वाइन भी अवेलेबल है, उसका भी रिव्यू फ्रेंड्स जल्द से जल्द हम लोग इस चैनल पे लाने वाले हैं। वही एक पहचानी हुई स्मेल है, इसको थोड़ा सा अपने टेस्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। लास्ट में फ्रेंड्स बहुत ही एक अपना जो खट्टा सा स्मेल आ रहा है, टेस्ट आ रहा है, सॉरी, ऑब्वियसली वो ये अपना ये जो यीस्ट की वजह से और ये अपना ये जो प्रिजर्वेटिव्स है फ्रेंड्स उसमें भी ज़्यादा अगर आप अगर जो डाल देते हो तो आफ्टर टेस्ट जो है फ्रेंड्स वो खट्टा हो जाता है। और इसमें जो क्लेम किया गया कि स्वीट वाइन, तो ये थोड़ी बहुत तो स्वीट वाइन है फ्रेंड्स, और इसमें ज़्यादातर तो आपको ये अपना जो ग्रेप जूस का ही आपको फील मिलने वाला है कि जो डी मार्ट में अवेलेबल है या और भी कई भी जनरल स्टोर्स पे जो अवेलेबल है। ये एक्चुअल में ये फ्रेंड्स ये ग्रेप जूस ही है, पर इसमें आपको अल्कोहल का पंच मिलेगा thirteen percent volume by volume और आफ्टर जो टेस्ट है इसका वो ईस्ट का आने वाला है, थोड़ा सा खट्टा सा, कड़वा तो नहीं कह सकते फ्रेंड्स, इसको मैं खट्टा ही कहना चाहूँगा। ओके फ्रेंड्स, चलिए और एक सिप इसका लेके देखते हैं, क्योंकि ये मेरे फेवरेट फेवरेट्स वाइन में से एक है फ्रेंड्स, तो इसको मैं छोड़ना नहीं चाहूँगा। मुझे ऐसा लगता है कि ये रिव्यू ख़त्म होते होते शायद ये बॉटल भी ख़त्म हो जाए, मुझे ऐसा लग रहा है। आ, अभी थोड़ा भी ये और स्वीट अभी फील आ रहा है मुझे Port Wine का। तो अगर फ्रेंड्स अगर इसकी जो वैल्यू फॉर मनी की अगर जो बात की जाए फ्रेंड्स, तो ये Maharashtra में अवेलेबल है टू फिफ्टी में आ, पूरा खंबा। तो ये नॉर्थ में भी मेरे ख्याल से ये टू फिफ्टी में या टू फिफ्टी से थ्री हंड्रेड में आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। इसको मैं मस्ट बाय इसके लिए कहना चाहूँगा क्योंकि ये चीप भी है और थोड़ा सा स्वीटर साइड पे भी आता है और इसका जो अल्कोहल का जो स्ट्रेंथ है थर्टीन परसेंट वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, वो भी एक अच्छा क्वांटिटी आपको जो प्रोवाइड करेगा। तो आपको थोड़ा बहुत सजेशन भी रहेगा और जो Red Wine का जो बेनिफिट्स है वो भी आपको बॉडी को मिल जाएगा फ्रेंड्स। और इसको फ्रेंड्स मैं वीकली एक बार तो फ्रेंड्स इसको मैं पीता ही हूँ, क्योंकि वाइन चलो जो भी डेली ड्रिंकर्स है वो, उनको एक ना एक दिन तो पीना ही, वीकली पीना ही चाहिए, क्योंकि इसे बॉडी में जो टॉक्सिन्स है उसका लेवल भी लिमिट में रहता है फ्रेंड्स। और अगर इसकी अगर जो रेटिंग की बात करें फ्रेंड्स तो इसको मैं देना चाहूँगा eight out of ten. Eight out of ten इसलिए फ्रेंड्स के सबसे पहले तो इसका जो प्राइस है वो रीज़नेबल प्राइस है। एक मिडिल क्लास का आदमी भी इसको अफोर्ड कर सकता है। टू फिफ्टी का पूरा खम्बा मतलब आराम से आप इसको परचेस कर सकते हो टू फिफ्टी में पूरे Maharashtra में। नॉर्थ में भी इसी प्राइस में आ जाना चाहिए मेरे ख्याल से। ओके, तो और दो पॉइंट्स इसके जो एक जो आफ्टर टेस्ट जो आ रहा है ईस्ट का खट्टा सा, वो बहुत ही ज़्यादा आ रहा है। आ, नहीं तो मैंने दूसरी वाइन्स में मैंने देखा है फ्रेंड्स इतना ईस्ट का इतना टेस्ट आता नहीं है। तो इसमें थोड़ा सा ये फिल्टरेशन थोड़ा कम हुआ है मेरे ख्याल से, नहीं तो बाकी स्वीटनेस भी मीडियम ही है कि जितनी होनी चाहिए, ज़्यादा भी स्वीट नहीं होनी चाहिए वाइन, नहीं तो फिर वो शरबत ही लगेगा आपको, फिर वो ग्रेप जूस ही लगेगा फ्रेंड्स। ओके, तो स्वीटनेस भी इसमें सही है और जो जो अल्कोहल का जो कंटेंट है थर्टीन परसेंट वो भी फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा है। सिर्फ ये ईस्ट का जो आफ्टर टेस्ट और एक ये अपना जो प्रिजर्वेटिव्स का जो एक जो बिटर या एक जो खट्टा सा एक जो टेस्ट आ रहा है उसके कारण इसको अपने पॉइंट्स देते हैं eight out of ten. Okay friends, तो ये था review friends Nashik port wine 100 का कि जो बेस्ट सेलर है अभी Maharashtra में, पूरे मुंबई में, नॉर्थ का मुझे पता नहीं, मेरे ख्याल से नॉर्थ में भी यही है। ये एक है, फिर एक ये अपना जो सिराज है, सिडूज है, और सिराज में तो बहुत सारे वाइन्स है उसमें अवेलेबल है, उसमें रोज़ वाइन भी अवेलेबल है। ओके फ्रेंड्स, सबका रिव्यू इस चैनल में आ, आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स। ये तो please subscribe the channel and do like the video if you like friends. Okay, क्योंकि ये जो चैनल है फ्रेंड्स ये ऐसे लेकर लेके के आने वाला यूट्यूब में कि जिसके रिव्यूज़ आपको यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं होंगे। या वीडियो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा please let me know in the comment section. और अगर आप आ, कोई भी लिकर आ, का रिव्यू अगर आप चाहते हैं तो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में आ, बता सकते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो ये था फ्रेंड्स आज का review Nashik port wine 100।